Guys welcome back to my channel. मैं आपकी Nisha sikdar. आप सब कैसे हो? आई होप आप सब अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। तो मैं आपको आज बनाना सिखाऊंगी ber ka meethaachar, और ये खाने में बहुत yummy लगता है, बहुत टेस्टी लगता है। तो आप वीडियो के एंड तक ज़रूर देखिएगा। चलो बनाना स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले हमें सूखी बेर चाहिए जिसको मैंने धो के रखा है। अब इसको मैं बॉईल कर लूँगी अच्छे से। फुल हाई फ्लेम में बॉईल करना है इसको। तो ये देखिए हमारा बॉईल हो चुका है। अब मैं इसको छान लूँगी, पानी को अलग कर दूँगी। तो ये देखिए मैंने पानी को अलग कर दिया बेर से। इसको बनाने के लिए हमें चाहिए सबसे पहले बेर, मीठापन के लिए गुड़, नमक, हल्दी, सूखी हुई लाल मिर्च और सरसों, तेल। तो सबसे पहले हम कढ़ाई को गर्म करने के लिए दे देंगे। तो ये हमारी कढ़ाई गर्म हो चुकी है। अब इसमें हम तेल डालेंगे। तेल को गर्म होने के लिए रख दूंगी मैं। ये देखिए हमारा तेल हो चुका है गर्म। अब इसको मीडियम फ्लेम में कर देंगे। अब इसमें लाल मिर्च डाल देंगे। हमें थोड़ी देर इसको फ्राई करना है। आप देख सकते हैं हमारा लाल मिर्च अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब मैं इसमें सरसों डाल दूंगी। हमारा सरसों भी फ्राई हो चुका है। अब मैं इसमें बेर डाल दूंगी। मैं सबसे पहले बेरों को अच्छे से मिक्स कर लूँगी, अच्छे से फ्राई कर लूँगी। तो ये देखिए हमारा बेर अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब मैं इसमें थोड़ा सा हल्दी डालूंगी। इसमें ज़्यादा हल्दी नहीं डालना है, इसलिए थोड़ा सा ही डालूंगी मैं। तो अब मैं इसमें स्वाद अनुसार नमक भी डाल दूंगी। तो अब मैं बेर को अच्छे से मिक्स कर लूँगी। तो ये देखिए हमारा बेर अच्छे से मिक्स हो गया। अब मैं इसमें पानी डाल दूँगी। हमें इसको तब तक पकाना जब तक इसमें उबाल नहीं आ जाता। तो आप देख सकते हैं पानी में उबाल आ चुका है। अब इसमें हम गुड़ डाल देंगे। हमें गुड़ को तब तक पकाना है जब तक हमारा गुड़ गल नहीं जाता अच्छे से। तब तक मैं गुड़ को पकने के लिए छोड़ दूंगी।
तो देखिए हमारा गुड़ अच्छे से गल चुका है और हमारा बेर का कलर भी चेंज हो चुका है। हमें इसको तब तक पकाना है जब तक ये थोड़ा सूख ना जाता और बेर एक दूसरे के साथ चिपक नहीं जाते, तब तक हमें इसको पकाते रहना है। हमें इसको अब फुल हाई फ्लेम में पकाना है। तब तक हम मसाले बना लेते हैं। उसके लिए हमें जीरा चाहिए, मेथी, दो लाल मिर्च। सबसे पहले हम तवे को गरम कर लेंगे। तवा गरम होने के साथ हमें इसमें दो लाल मिर्च डाल देंगे। इसको थोड़ी देर हमें भूनना है। यह हमारी मिर्च भून चुकी है, हम इसमें हम मेथी डाल देंगे। साथ ही साथ हमें जीरा भी डाल देना है। तो हमें इसको बहुत अच्छे से भूनना है। तो ये देखिए हमारे मसाले भुन चुके हैं। अब इसको मैं उतार दूंगी और इसका मैं पाउडर बना दूंगी। तो यहाँ पे हमारा बेर भी अच्छे से बिल्कुल पक चुका है। अब इसमें मैं मसाला डाल दूँगी जो भी मैंने भून के पीस रखा था। यहाँ पे मैं मिक्स करूँगी मसाले और बेर को। हमें बहुत अच्छे से मिक्स करना है। तो ये देखिए हमारा मसाला अच्छे से मिक्स हो चुका है और इसी के साथ हमारा ber ka Achar रेडी हो चुका है। अब हम मैं इसको उतार दूंगी एक बाउल में। अब हम अचार को थोड़ी देर ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो ये देखिए हमारा अचार ठंडा हो चुका है। अब मैं इसको सर्व करके दिखाऊंगी। तो आप देख सकती है कितना yummy और टेस्टी लग रहा है और ये खाने में बहुत टेस्टी लगता है। आप ज़रूर ट्राई करिएगा।
I hope आपको आज का वीडियो अच्छा लगा और अच्छा लगा है तो कमेंट सेक्शन में बताना मत भूलिएगा। वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब करना मत भूलना। बेल आइकन को जरूर क्लिक करना जिससे आपको मेरे लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। Thanks for watching my video guys, love you, bye.